नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हिंदी नॉलेज show में। तो दोस्तों, अब से कुछ महीने पहले 10 जुलाई 2022 को एक बहुत ज़्यादा बड़ी खबर आई थी, लेकिन इस खबर पर किसी ने खास ध्यान नहीं दिया। दरअसल हुआ ये कि 10 जुलाई 2022 को यूक्रेन ने भारत के अंदर अपने राजदूत, जिनका नाम था डॉक्टर इगोर पोलिखा, इन्हें बर्खास्त कर दिया था और इन्हें भारत से वापस यूक्रेन बुला लिया। इसका कारण क्या था? दरअसल कारण ये निकलकर सामने आया कि जो ये यूक्रेन के राजदूत थे, ये भारत में यूक्रेन की जो फील्डिंग है उसे सही से सेट नहीं कर पा रहे थे। मतलब यूक्रेन की सरकार का जो मैसेज है वो सही से भारतीय सरकार तक नहीं पहुँच पा रहा था। इतना ही नहीं, रूस यूक्रेन युद्ध को लेकर जहाँ पर यूक्रेन ने दुनिया के ज्यादातर देशों की जनता का भावनात्मक सपोर्ट अपने लिए क्रिएट कर लिया था, लेकिन भारत में इसका उल्टा हो रहा था। भारत में जनता का भावनात्मक सपोर्ट यूक्रेन की बजाय रूस को मिल रहा था। इसी वजह से इन्होंने अपने राजदूत को भारत में बर्खास्त कर दिया। और आप जानकर हैरान होंगे कि जून के महीने से अब तक यूक्रेन की सरकार के भारतीय सरकार के साथ जो भी कनेक्शन है, जो भी टाइज हैं, उन्हें इस समय यूक्रेन की जो डिप्टी फॉरेन मिनिस्टर हैं सीधे वो संभाल रही हैं। इससे आप समझ सकते हैं कि यूक्रेन के लिए भारत कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट कंट्री है। लेकिन आज मैं आपको ये क्यों बता रहा हूं, दरअसल इसका कारण ये है कि पिछले 15-20 दिनों से यूक्रेन की सरकार के बड़े-बड़े अधिकारी भारतीय मंत्रालयों के चक्कर काटते देखे गए हैं। यहां तक कि जो ये डिप्टी फॉरेन मिनिस्टर है यूक्रेन की, ये भी भारत सरकार के यहाँ पर खूब चक्कर काट रही हैं। और आखिरकार अब हमें पता चल चुका है कि यूक्रेन बार-बार ये भारत के दरवाजे पर इतने चक्कर क्यों काट रहा है। दरअसल इसका कारण ये बताया गया है कि यूक्रेन भारत से एक नहीं दो बहुत ही ज्यादा बड़ी मदद चाहता है और इसके लिए ये भारत को हर हाल में कन्विंस करने में लगे हुए हैं। यहाँ तक कि भारत से मदद पाने के लिए इन्होंने एक खास रणनीति भी अपनाई है। दरअसल अब से पहले जब भी इन्हें भारत की मदद चाहिए होती थी तो ये अमेरिका की तरफ से दबाव डलवाते थे भारत पर, लेकिन इस बार ये भारत पर अमेरिका का दबाव नहीं डलवा रहे हैं, क्योंकि इन्हें पता चल चुका है कि अगर ये अमेरिका की मदद लेंगे और भारत पर प्रेशर डलवाएंगे तो भारत इनकी मदद नहीं करने वाला, उल्टा भारत इनसे चिढ़ जाएगा। इसीलिए बिना किसी की मदद लिए ये खुद ही भारत से डायरेक्ट कांटेक्ट कर रहे हैं। लेकिन ये कौन सी हमसे मदद मांग रहे हैं? दरअसल इन्होंने हमसे दो बड़ी मदद मांगी है। पहली ये कि हमें जी ट्वेंटी की समिट जो इस साल भारत में होने जा रही है उसमें हमें भी एंट्री दे दो, हमें एज अ गेस्ट बुला लो। दूसरी बड़ी मदद हमसे ये मांगी जा रही है कि यूक्रेन में युद्ध की वजह से घायलों की तादाद बढ़ती जा रही है, इसी वजह से हमें मेडिकल एड चाहिए, यानी कि दवाइयाँ, मेडिकल इक्विपमेंट, इसके अलावा अन्य प्रकार की मेडिकल एड, ये सब कुछ भारत से मांग रहे हैं। और जो दूसरी मदद है यानी कि मेडिकल एड वाली, ये भारत ऑलरेडी यूक्रेन को दे रहा है और बताया जा रहा है कि और मदद देने को भी भारत तैयार है। लेकिन सवाल आता है सबसे बड़ी मदद पर, यानी कि जी ट्वेंटी समिट में क्या भारत यूक्रेन को एज अ गेस्ट बुलाएगा? क्योंकि भारत ऑलरेडी ये कर चुका है। दरअसल जो ये समिट भारत में होने जा रही है, इसमें वो 20 देश तो आएंगे ही जो सदस्य देश हैं। इसके अलावा भारत सात से लेकर आठ ऐसे देशों को बुला रहा है जो भारत के करीबी हैं, जैसे कि यूएई हो गया, इजिप्ट हो गया, इक्वाडोर हो गया, इसके अलावा कुछ और देश हैं। और यूक्रेन चाहता है कि इस लिस्ट में अब उसका भी नाम शामिल हो जाए। लेकिन आप कहोगे कि ये जी ट्वेंटी की समिट में आकर करेंगे क्या? तो इसका जवाब ये है कि ये इस समिट में आकर एक भाषण देंगे और उस भाषण में रूस को जलील करेंगे। बस इतना काम इन्हें करना है। और पिछले साल भी इन्होंने यही किया था। दरअसल जब इंडोनेशिया में जी ट्वेंटी का समिट हुआ था तो यूक्रेन को एक गेस्ट के तौर पर बुलाया गया था। तो यूक्रेन इस समिट में शामिल भी हुआ था, लेकिन इसका परिणाम यह हुआ कि व्लादिमीर पुतिन ने इंडोनेशिया में स्थित इस जी ट्वेंटी समिट में शामिल होने से इनकार कर दिया था और यूक्रेन ने इस समिट में आकर रूस को खूब बुरा भला सुनाया था और खूब जलील भी किया था। यही काम ये भारत में भी करना चाहते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से भारत को ये रिक्वेस्ट एक्सेप्ट नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अगर ऐसा होता है तो व्लादिमीर पुतिन का भारत में आना लगभग इम्पॉसिबल होगा, रूस नाराज भी होगा और साथ ही चीन का सबसे बड़ा फायदा होगा, क्योंकि चीन तुरंत रूस के कान भरना शुरू करेगा कि जी देखिए तुम भारत को दोस्त कहते हो और यही तुम्हें अपने देश में बुलाकर तुम्हारे दुश्मनों से जलील करवा रहे हैं। हालांकि ये मेरा अपना ओपिनियन है, आपका इस पर क्या मानना है कमेंट करके जरूर बताइएगा कि क्या भारत को यूक्रेन को इनवाइट करना चाहिए या फिर नहीं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much for watching video.